करेंगे exercise 2.1 के question number 5th और 6th की तो पहले हम 3rd और 4th जो question है discuss कर चुके हैं तो 5th और 6th को देखते हैं तो हमें दी है ये linear equation 1 variable के साथ इसमें हमें x की value find out करनी है जो कि left hand side को equal to prove करे right hand side के इसमें हमें t की value find out करनी है जो कि left hand side को prove करे right hand side के तो देखते हैं क्या होगी तो यहाँ प क्या करें आप देखिए 6 जो है multiply है यानि कि इसके साथ गुना किया हुआ है इसको 6x है तो आप दोनों तरफ क्या करें आपको तो x की value चाहिए तो 6 से divide करने इस तरफ भी और इस तरफ भी 6 से divide करने तो क्या होगा देखिए यहां 6 cut out हो जाएगा तो यहां x बचेगा और ज यह क्या आएगा 12 यानि कि left hand side में 12 आ गया right hand side में था 12 तो यह आपका prove हो जाता है तो यहां पर आपने इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं question number 6 की बात करते हैं अब यहां पर है t by 5 equal to 10 अब देखिए यहां पर t by 5 है हमें तो t की value चाहिए सिर्फ तो अगर हम 5 से multiply कर दें इस तरफ और इस तरफ भी 5 से multiply कर दें तो balance रहेगी equation क्योंकि दोनों तरफ ही 5 से multiply किया है लेकिन यहां पर हमें multiply क्यों किया क्योंकि यहां प गया और equal to 10 into 5 क्या आगया 50 आगया तो t की value आती है 50 अब t को यहां 50 put करके देखें आप तो t की जंगा आपने 50 put कर दिया divide में क्या है 5 तो 5 को जब आप 50 से divide करेंगे तो क्या आएगा 10 जो की है right hand side पे भी है तो left hand side किसके बराबर हो गई right hand side के तो इस तरह से आप इसको भी प्रूव कर सकते हैं तो इस तरह से आसानी से अगर आप पूरे जो basics हैं आपके clear हैं तो आसानी से आप techniques लगा के इनको solve कर सकते हैं तो यह था exercise 2.1 का question number 5 और 6 तो thank you वीडियो देखने के लिए और ज़्यादा updated वीडियो के लिए आप हमारे channel ज्यान लोपे हमें subscribe कर सकते हैं thank you